नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, आप यहाँ पर देख सकते हैं हिंदी विकास मंच के द्वारा इस अभ्यास पुस्तिका को उपलब्ध करवाया गया है। आप इनकी वेबसाइट पर जाकर इस अभ्यास पुस्तिका की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट का एड्रेस है www.internationalhindiolympiad.in। यहाँ पर ये आपके अभ्यास के लिए पुस्तिका दी गई है। यहाँ पर आप सिलेबस देख सकते हैं। कक्षा सात के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम यानी कि hindiolympiad की जो आपकी परीक्षा होगी उसमें यहाँ से आप पूरा का पूरा सिलेबस देख सकते हैं। पूरा सिलेबस यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। आप यहाँ पर पूरा सिलेबस देख सकते हैं। स्वर और व्यंजन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, मात्राओं से संबंधित, संयुक्त व्यंजन, आगत स्वर, नुक्ता वाले शब्द, र के जो दो रूप होते हैं रेफ और पदेन, उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, मुहावरे और लोकोक्तियाँ, उपसर्ग, प्रत्यय, विराम चिन्ह, शुद्ध शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, काल, कारक, समास, समानार्थी शब्द, विलोम शब्द, अर्थ वाले शब्द, शब्द लड़ी में उचित शब्द, हिंदी महीनों के नाम, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, अनुस्वार, अनुनासिक शब्द, वाक्य और उसके भेद अर्थ के आधार पर, मुहावरे और लोकोक्तियाँ पहले भी दिया जा चुका है, और अपठित काव्यांश। तो यहाँ पर आप पूरा सिलेबस देख सकते हैं और किसी भी व्याकरण की पुस्तक से आप तैयारी कर सकते हैं। साथ में hindiolympiad फाउंडेशन की तरफ से संकल्प नामक एक पुस्तक भी उपलब्ध करवाई जाती है। आप इनकी वेबसाइट पर जाकर वहाँ पर पूरी डिटेल देख सकते हैं और ऑनलाइन आप इस पुस्तक को मंगवा सकते हैं। साथ में किसी भी हिंदी व्याकरण की पुस्तक से अगर आप पढ़ेंगे तो ये सारे टॉपिक आपको मिल जाएंगे, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस अभ्यास पुस्तिका में कुछ आपको प्रश्न दिए गए हैं, उनकी सहायता से आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि इस परीक्षा में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक बार फिर से hindiolympiad फाउंडेशन का धन्यवाद देना चाहती हूँ कि उन्होंने अपनी वेबसाइट पर इस अभ्यास पुस्तिका को उपलब्ध करवाया गया है और वहाँ से मैंने इसे डाउनलोड किया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर आप ये पूरी जानकारी देख सकते हैं, इसे ध्यान से पढ़ सकते हैं। आइए इस अभ्यास पुस्तिका के प्रश्नों का अभ्यास करते हैं। सबसे पहला टॉपिक आप यहाँ पर देख सकते हैं, भाषा, बोली, लिपि और व्याकरण। किसी भी व्याकरण की पुस्तक में भी आपको सबसे पहले इन्हीं के बारे में जानकारी दी जाती है। यहाँ पर कुछ अभ्यास के लिए प्रश्न दिए गए हैं, इनमें से कौन सी भाषा नहीं मानी जाती। तो भाषा को मुख्य रूप से दो भागों में हम विभाजित करते हैं। एक तो जब हम बोलते हैं तो मौखिक भाषा होती है, एक जब हम लिखकर अपने भावों और विचारों को अभिव्यक्त करते हैं तो उसको लिखित भाषा कहते हैं। तो लिखकर और बोलकर दो तरीके से हम अपनी बात को दूसरों तक पहुँचा सकते हैं और दूसरों के मन की बातों को हम समझ सकते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं संकेत करना, क्योंकि संकेत करने से हमें कभी-कभी बातें समझ आ भी सकती हैं, कभी-कभी नहीं भी आ सकती, क्योंकि कई बार कई व्यक्ति संकेत करते हैं और वो संकेत हमें समझ में नहीं आते हैं, तो इसे हम भाषा के अंदर शामिल नहीं करते।
भाषा के कितने रूप होते हैं? तो अभी अभी हमने बातचीत की है, भाषा के मुख्य रूप से दो रूप होते हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। वैसे आपने बहुत सारी पुस्तकों में सांकेतिक भाषा भी पढ़ा होगा, लेकिन जो मान्य रूप है वो दो ही रूप है, एक तो मौखिक जिसको हम बोलते हैं और दूसरा उसको सुनता है, और दूसरी भाषा का रूप जो होता है वो क्या होता है, लिखित होता है जब हम लिखते हैं और दूसरा उसको पढ़ता है। सांकेतिक जो रूप होता है वो मान्य रूप नहीं है, तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही आएगा, दूसरा। इनमें से कौन सी मौखिक भाषा नहीं है? तो आप सभी जानते हैं जब हम बोलकर अपने भावों को अभिव्यक्त करते हैं तो उसे हम मौखिक भाषा कहते हैं। तो कहानी कहना कहते हैं तो यानी कि बोलेंगे। अखबार पढ़ना, अब अखबार जब हम पढ़ेंगे तो बोलने की ज़रूरत नहीं है। जब हम अखबार पढ़ते हैं तो लिखा हुआ हम पढ़ते हैं, यानी कि बोलने की आवश्यकता नहीं होती, तो मौखिक भाषा का रूप नहीं है। टेलीफोन पर जब हम बातचीत करते हैं तो भी हमें बोलने की आवश्यकता होती है। भाषा का मूल रूप है, तो भाषा का जो मूल रूप है, सबसे पहले भाषा की शुरुआत कैसे हुई? सबसे पहले हमने बोलना सीखा, क्योंकि लिखना बाद में आता है। भाषा का मूल रूप है, तो भाषा का सबसे पहला और मूल रूप कौन सा माना जाता है? मौखिक। सबसे पहले बातचीत की जाती है, लिखने के लिए तो बहुत बाद में कोशिश की गई थी, लिपि का विकास किया गया था, चिन्हों का विकास किया गया था, तो सबसे मूल रूप हम किसे कहेंगे? मौखिक भाषा को। बच्चा अपने परिवार से जिस भाषा को सीखता है वह कहलाती है। तो बच्चा अपने माता पिता से, अपने परिवार से जिस भाषा को सीखता है उसे हम क्या कहते हैं? मातृभाषा। राजभाषा क्या होती है? जिसको संविधान के अनुसार मान्यता प्राप्त होती है, जैसे कि हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया है। और मानक भाषा क्या होती है? शुद्ध रूप, जो हिंदी का शुद्ध रूप है जिसे हम पुस्तकों में पढ़ते हैं उसे हम क्या कहते हैं? मानक भाषा। गाँव में या घरों में या जो मातृभाषा होती है उसको हम बोलते हैं तो वो मानक भाषा के अंदर नहीं आती, क्योंकि उसमें बहुत सारी अशुद्धियाँ होती हैं। लेकिन वो बच्चा सबसे पहले अपने परिवार में रह के, अपने परिवार के सदस्यों के साथ रहकर सीखता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? मातृभाषा। प्यारे विद्यार्थियों, इसी प्रकार के प्रश्न आपको hindiolympiad की परीक्षा में देखने को मिलेंगे। क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को हम क्या कहते हैं? किसी क्षेत्र विशेष में जो भाषा बोली जाती है उसको हम क्या कहते हैं? बोली कहते हैं। मातृभाषा बच्चे की परिवार की भाषा होती है और राजभाषा क्या होती है? संविधान से मान्यता प्राप्त किसी राज्य की भाषा होती है, सरकारी कामकाज की भाषा होती है। तो यहाँ पर क्या होती है? बोली, जो किसी विशेष क्षेत्र में बोली जाती है उसे हम क्या कहते हैं? बोली कहते हैं। हिंदी का विश्व में स्थान है, तो हिंदी भाषा को पूरे विश्व में दूसरा स्थान प्राप्त है, यानी कि ख विकल्प सही है। साहित्य के रूप हैं, साहित्य के मुख्य रूप से दो रूप होते हैं, गद्य भी होता है और पद्य भी होता है। गद्य में आप कहानियाँ पढ़ते हैं, निबंध पढ़ते हैं, पद्य में आप कविताएं पढ़ते हैं, दोहे पढ़ते हैं। तो कौन सा विकल्प सही है? ग।
व्याकरण के भेद होते हैं, तो व्याकरण के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं। सबसे पहले हम किसके बारे में पढ़ते हैं? वर्ण के बारे में, तो यानी कि वर्ण विचार हो जाता है। वर्णों के मेल से हम क्या बनाते हैं? शब्द बनाते हैं। तो दूसरा हमारा क्या होता है? शब्द विचार होता है। और शब्दों के मेल से हमारे वाक्य बनते हैं, तो तीसरा हमारा क्या होता है? वाक्य विचार। तो इस प्रकार से व्याकरण के मुख्य रूप से कितने भेद हो जाते हैं? तीन भेद हो जाते हैं। और इसके बारे में हम विस्तार से व्याकरण में नियम पढ़ते हैं, जानकारियाँ लेते हैं। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही है? दूसरा विकल्प सही है। व्याकरण वर्ण, शब्द एवं वाक्य की रचना को करता है। तो यहाँ पर देखो संकेत भी मिल गया है। इससे पहले जो पूछा गया था व्याकरण के कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं, वर्ण के आधार पर, शब्द के आधार पर और वाक्य के आधार पर। व्याकरण वर्ण, शब्द एवं वाक्य की रचना को क्या करता है? व्यवस्थित करता है। बहुत सारे नियम हमें बताता है ताकि हम शुद्ध रूप में हिंदी को लिख सकें, पढ़ सकें और शुद्ध भाषा का ज्ञान प्राप्त कर सकें। तो व्याकरण वह शास्त्र होता है जिसके माध्यम से हमें शुद्ध भाषा की जानकारी प्राप्त होती है। तो ये क्या करता है? व्यवस्थित करता है। आइए आगे बढ़ जाते हैं और आगे हमसे पूछा गया है प्रश्न संख्या ग्यारह, यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम अपने मन की बात को प्रकट कर सकते हैं। तो हम अपने मन की बात को बोलकर भी प्रकट कर सकते हैं और लिखकर भी प्रकट कर सकते हैं। और इसी आधार पर भाषा के कितने रूप होते हैं? दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। तो कौन सा विकल्प सही है? तीसरा। ध्वनि को लिखने हेतु निश्चित किए गए संकेत चिन्ह कहलाते हैं। तो लिखने के लिए हमें किसकी आवश्यकता होती है? लिपि की आवश्यकता होती है। जो संकेत चिन्ह बनाए जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। बोली का क्षेत्र होता है, तो बोली का जो क्षेत्र होता है, अभी अभी हमने एक सवाल भी देखा था कि किसी विशेष क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को हम क्या कहते हैं? बोली कहते हैं। तो बहुत ही सीमित होता है, बहुत ही ज़्यादा बड़े क्षेत्र में नहीं बोली जाती है। ज़्यादा बड़े क्षेत्र में अगर बोली जाएगी तो वो बोली ना कहलाकर क्या बन जाएगी? भाषा। बोली का क्षेत्र सीमित होता है और भाषा का क्षेत्र क्या होता है? व्यापक होता है, बहुत बड़े क्षेत्र में बोली जाती है। जैसे कि हिंदी भाषा, हिंदी भाषा लगभग पूरे भारत में बोली और समझी जाती है। जैसे कि हिंदी एक भाषा है, क्योंकि हिंदी का जो क्षेत्र है, हिंदी को पूरे भारतवर्ष में लगभग बोला जाता है, तो बहुत ही व्यापक है, विस्तृत क्षेत्र में बोली जाती है और बोली बोली सीमित क्षेत्र में बोली जाती है। सरकारी कामकाज में प्रयोग की जाने वाली भाषा को हम क्या कहते हैं? तो सरकारी कामकाज के लिए जो भाषा होती है उसको हम राजभाषा कहते हैं। संविधान में हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया है। पूरे राष्ट्र में बोली और समझी जाती है, उसको हम राष्ट्रभाषा कहते हैं। और जो परिवार से बच्चा सीखता है उसे हम क्या कहते हैं? मातृभाषा। भाषा का क्षेत्र होता है, तो भाषा का जो क्षेत्र होता है व्यापक होता है। इससे पहले हमने देखा था बोली का जो क्षेत्र होता है वो क्या होता है? सीमित होता है। भाषा एक बहुत बड़े क्षेत्र में बोली जाती है और बोली कम बड़े क्षेत्र में यानी कि सीमित क्षेत्र में बोली जाती है। तो ये कुल पंद्रह प्रश्न थे इस पहले टॉपिक से। आइए दूसरा टॉपिक देखते हैं।
यहाँ पर आप दूसरा टॉपिक देख सकते हैं, वर्ण विचार। तो यहाँ पर वर्ण से संबंधित यानी कि स्वर और व्यंजन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, वर्णमाला से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सबसे पहला ही प्रश्न आप यहाँ पर देख सकते हैं, वर्ण क्या होते हैं। तो वर्ण भाषा की सबसे छोटी ध्वनि होते हैं। सबसे छोटी ध्वनि को हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। हिंदी में स्वरों की संख्या कितनी है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार पूछा जाता है। हिंदी भाषा में जो स्वर होते हैं वो कुल कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। और व्यंजन कितने होते हैं? तैंतीस। आगे पूछा गया है दीर्घ स्वर संख्या में होते हैं। तो दीर्घ जो स्वर होते हैं, स्वर के आगे मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। तो दीर्घ स्वर कौन कौन से होते हैं? जो बड़ा आ होता है, बड़ी ई होती है जिसमें दो मात्रा का समय लगता है, बड़ा ऊ होता है, उसके बाद आपका ए होता है, बड़ा ए होता है और फिर ओ होता है और औ होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, गिन सकते हैं कितने हो जाते हैं, दो, चार, छः और सात। तो हमारे दीर्घ स्वर कितने होते हैं? कुल सात होते हैं। वर्णों के भेद हैं, तो वर्णों के मुख्य रूप से कितने भेद होते हैं? वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर और व्यंजन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो भेद होते हैं। व्यंजन के कितने भेद होते हैं? व्यंजन के भी आगे कितने भेद होते हैं? तो ये आपको पता लगाना है। जैसे स्वर के भेद होते हैं वैसे ही व्यंजन के भेद होते हैं। व्यंजन के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। तो यहाँ पर कितने भेद हो जाएंगे? तीन भेद। संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन आप सभी जानते हैं, अक्ष, त्र, गे और श्र। ये मुख्य रूप से कितने होते हैं? चार होते हैं। और यहाँ से भी बार बार प्रश्न पूछा जाता है। वर्णों की कुल संख्या होती है, तो वर्णों की कुल संख्या कितनी होती है? बावन होती है। स्पर्श व्यंजन है, तो स्पर्श व्यंजन क्या होते हैं? क से म तक पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं। व्यंजन के तीन भेद अभी हमने पढ़े थे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर क, ये कौन सा व्यंजन है? स्पर्श व्यंजन। ये कौन सा है? ऊष्म व्यंजन। और ये कौन सा है? अंतस्थ। एक बार आप पढ़ लेंगे इनकी परिभाषाएं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। ह्रस्व स्वर हैं। ह्रस्व स्वर मुख्य रूप से कितने होते हैं? ह्रस्व स्वर आपके आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो एक मात्रा का समय लेते हैं, यानी कि अ, छोटी ई, छोटा उ और री ऋषि। तो ये हमारे कुल कितने होते हैं? चार होते हैं। तो यहाँ पर पहला विकल्प क्या है? सही है। द्वित्व व्यंजन वाला शब्द है, तो द्वित्व व्यंजन क्या होते हैं? जिसमें एक ही व्यंजन दो बार आता है उसे हम क्या कहते हैं? द्वित्व व्यंजन। जैसे बच्चा आपने पढ़ा होगा, कच्चा आपने पढ़ा होगा, पक्का आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर इस तरह का जो शब्द है कौन सा है? छज्जा। इसमें आधा ज और फिर ज, तो यानी कि दो बार व्यंजन आया है, एक ही जैसा व्यंजन आया है, तो ये क्या होगा? द्वित्व व्यंजन।
आगे है अंतस्थ व्यंजन। तो व्यंजन के हमने तीन भेद पढ़े थे। अंतस्थ क्या होते हैं? चार होते हैं, य, र, ल और व। एक बार आप परिभाषाएं पढ़ लेंगे किसी भी व्याकरण की बुक से तो आप यहाँ पर आराम से इनको हल कर सकते हैं। तो ये हमारा कौन सा हो जाएगा? य। स्पर्श व्यंजन अभी अभी बताया था क से म तक। जब आप वर्णमाला पढ़ते हैं तो क से लेके म तक काउंट करेंगे, टोटल कितने होते हैं? पच्चीस होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तो हमारा संयुक्त व्यंजन में आता है और ये हमारा ऊष्म व्यंजन में आता है, तो ये इसके बीच में कौन सा आएगा? प। ऊष्म व्यंजन है तो ऊष्म व्यंजन की हम बात कर रहे थे, तो ये हमारे कितने होते हैं? ये हमारे होते हैं श, श, स और ह। कुल कितने होते हैं? चार होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा है ऊष्म व्यंजन ख। प्लूत है तो प्लूत हमारे स्वर का भेद होता है, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लूत स्वर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्वर का भेद होता है, तो यानी कि ये क्या है? स्वर। प्लूत हमारे क्या होते हैं? स्वर। वर्णों के व्यवस्थित समूह को हम क्या कहते हैं? वर्णों को जब हम व्यवस्थित कर देते हैं, सही तरीके से क्रम में हम लिखते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? वर्णमाला। तो आपने पढ़ा होगा अ, आ, क, ख, इस तरह से पूरे एक सीक्वेंस में होते हैं, व्यवस्था में होते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? वर्णमाला। तो यहाँ पर ये हमारा दूसरा चैप्टर समाप्त हो जाता है। आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं शब्द परिचय, यानी कि ये तीसरा हमारा यहाँ पर टॉपिक शुरू हो जाता है। शब्दों के वर्गीकरण के आधार हैं, तो शब्दों को हम कितने आधार पर बांट सकते हैं? शब्दों के वर्गीकरण के आधार हैं, तो शब्दों को हम किस किस आधार पर विभाजित कर सकते हैं? पांच आधार पर कर सकते हैं। एक तो हमारा स्रोत के आधार पर होता है, दूसरा रचना के आधार पर, तीसरा अर्थ के आधार पर, चौथा विकार के आधार पर और पांचवा प्रयोग के आधार पर। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही है? तीसरा। अविकारी शब्द हैं। अविकारी शब्द जो होते हैं जिसमें लिंग, वचन और कारक के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता, तो संज्ञा में परिवर्तन होता है, क्रिया में परिवर्तन होता है, क्रिया विशेषण में नहीं होता। ये हमारे कैसे होते हैं? अविकारी शब्द होते हैं। और इनके बारे में आप पहले परिभाषा पढ़ सकते हैं। परिभाषा पढ़ने के बाद इनका अभ्यास करेंगे तो आसानी से ये सभी आपको समझ में आ जाएंगे। आगे है सुख दुख किस प्रकार के शब्द हैं? तो सुख का विपरीत विलोम शब्द क्या है? दुख। तो ये कैसे हैं? विपरीतार्थी। लिफाफा शब्द है तो ये हिंदी भाषा का नहीं है, ना ही संस्कृत का है। इसे उर्दू, अरबी, फारसी अनेक ऐसी विदेशी भाषाओं के शब्दों को हिंदी में शामिल किया गया है। तो ये हमारा कौन सा शब्द है? विदेशज। प्रयोग के आधार पर शब्द के भेद होते हैं। तो प्रयोग के आधार पर शब्द के मुख्य रूप से कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। प्रयोग के आधार पर मुख्य रूप से तीन वर्गों में बांट सकते हैं। एक तो सामान्य शब्द होते हैं, एक पारिभाषिक शब्द होते हैं और एक अर्ध पारिभाषिक शब्द होते हैं। तो कौन सा विकल्प सही है यहाँ पर? दूसरा।
फारसी का शब्द नहीं है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इरादा और बेरहम ये फारसी से लिए गए हैं। भक्ति जो शब्द है वो फारसी का नहीं है। आगत शब्द से आशय है। आगत क्या होता है? जो दूसरी भाषाओं के शब्द होते हैं, जो दूसरी भाषाओं से हम हिंदी भाषा में प्रयोग करते हैं। तो बाहरी शब्द, आया हुआ शब्द, आकर गया हुआ शब्द, आया हुआ कहाँ से आया हुआ? दूसरी भाषा से। तो ये कौन सा सही है? दूसरा विकल्प सही है। दशानन शब्द है। दशानन जो शब्द है ये किसी विशेष अर्थ को बताने वाला है, और जब कोई विशेष अर्थ हमारे सामने आता है तो ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं? योगरूढ़। दशानन किसको कहते हैं? रावण को कहते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण इत्यादि आते हैं तो ये सारे विकारी शब्द होते हैं क्योंकि इनमें परिवर्तन आ जाता है लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार, कारक के अनुसार। तो कौन सा विकल्प सही है? पहला। सार्थक शब्द के भेद हैं। अर्थ के आधार पर शब्द के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं, सार्थक और निरर्थक। सार्थक जिसका कोई अर्थ निकलता है, तो निरर्थक शब्दों का प्रयोग तो हम करते ही नहीं हैं। तो सार्थक शब्दों को भी आगे मुख्य रूप से कितने भागों में बांटा जाता है? चार भागों में। कौन कौन से होते हैं? विलोम शब्द आपने पढ़े हैं, पर्यायवाची शब्द पढ़े हैं, एकार्थक शब्द पढ़े हैं और अनेकार्थक शब्द पढ़े हैं। तो कितने भेद होते हैं? चार। प्रयोगशाला इनमें किस प्रकार का शब्द है? तो प्रयोगशाला जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रयोग और शाला, और दो शब्दों से जब मिलकर कोई शब्द बनता है तो वो क्या होता है? यौगिक। अश्रु शब्द है। अश्रु जो शब्द है उसे संस्कृत भाषा से लिया गया है, और जो संस्कृत भाषा के शब्द होते हैं जो बिना किसी बदलाव के हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तत्सम। डिबिया शब्द है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिबिया जो शब्द है वो स्थानीय भाषा से, देसी भाषाओं से लिया गया है, तो कैसा है? देशज। डिबिया शब्द है। डिबिया जो शब्द है वो ना ही संस्कृत का है ना ही हिंदी का है, इसे देसी भाषाओं से लिया गया है, तो कौन सा विकल्प सही है? तीसरा। रूढ़ यौगिक शब्द इनमें से किसके भेद हैं? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रचना के आधार पर मुख्य रूप से शब्द के तीन भेद होते हैं, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। तो यह आपका क्या हो जाएगा? रचना के आधार पर इसको विभाजित किया गया है। दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों के योग से बने शब्दों को क्या कहते हैं? जब दो या दो से अधिक शब्द या शब्दांश के योग से जो शब्द बनता है उसको हम क्या कहते हैं? यौगिक। जोड़कर बनाया जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं? यौगिक कहते हैं। दूसरा विकल्प सही है। आगे आप देख सकते हैं अगला टॉपिक है शब्द भेद। अर्थ के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो यहाँ पर उसी से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं क्योंकि ये आपके सिलेबस का हिस्सा है। कक्षा सात का जो hindiolympiad की परीक्षा होगी उसमें अर्थ के आधार पर शब्द के भेदों के बारे में प्रश्न पूछे जाएंगे। मनुष्य का पर्यायवाची नहीं है। मानव भी मनुष्य को कहते हैं, नर भी मनुष्य को कहते हैं, और दनुज जो होता है, दनुज मनुष्य का पर्यायवाची नहीं होता। तो कौन सा विकल्प सही है? तीसरा।
जल का पर्यायवाची है तो अंबु को हम क्या कहते हैं? जल कहते हैं। असी क्या होती है? तलवार। और शैलजा क्या होती है? पार्वती। शैल यानी पर्वत और जा यानी कि पुत्री, पर्वत की पुत्री यानी कि पार्वती। घर का पर्यायवाची है तो घर हम किसको कहते हैं? गेह को हम घर कहते हैं। अरण्य क्या होता है? जंगल। और कानन क्या होता है? जंगल। तो यहाँ पर घर का पर्यायवाची पूछा है तो ये कौन सा है? गेह। गेह हम किसको कहते हैं? घर को। दिन का विलोम है, अब दिन का जो विलोम है उल्टे अर्थ वाला, यानी कि दिन का क्या हो जाएगा? रात। वैसे तो रात्रि भी रात को कहते हैं, लेकिन दिन का रात होगा। साकार का विलोम है, अब साकार और साकार का विलोम पूछा है तो साकार से क्या बन जाएगा? निराकार। जिसका कोई आकार नहीं होता उसको हम निराकार कहते हैं, और जिसका एक निश्चित आकार होता है उसे हम क्या कहते हैं? साकार। सुगम का विलोम है, सुगम जहाँ बड़ी आसानी से पहुँच सकते हैं और दुर्गम जहाँ बहुत ही कठिनाई से पहुँचते हैं। सुगम दुर्गम, सुगम दुर्गम। मधु का अर्थ नहीं है, तो मधु का अर्थ नहीं है। वसंत ऋतु मधुमास, वसंत ऋतु को हम क्या कहते हैं? मधुमास भी कहते हैं। शहद को भी हम मधु कहते हैं, तेल को हम मधु नहीं कहते हैं। श्री का अर्थ नहीं है, नहीं है पूछा है तो ये भी ध्यान रखना है। कई बार हम जल्दबाजी में जो है वही हम देख लेते हैं। श्री हम लक्ष्मी को भी कहते हैं, श्री हम धन को भी कहते हैं, दुर्गा को श्री नहीं कहते हैं। मत का अर्थ है, मत क्या होता है? जैसे आपके मत में ये सही है कि नहीं, तो मत क्या होता है? विचार। मत को हम क्या कहते हैं? विचार। दल का अर्थ नहीं है, अब दल का अर्थ नहीं है। पत्ता जो होता है उसको भी हम दल कहते हैं, सेना को भी हम दल कहते हैं, मनुष्य को नहीं कहते, तो पहला विकल्प सही है। जहाँ कोई नहीं रहता हो ऐसी जगह को हम क्या कहते हैं? ऐसी जगह को हम निर्जन कहते हैं, जहाँ कोई नहीं रहता। क्षण भर में नष्ट होने वाला, जो पल भर में नष्ट हो जाता है, क्षण भर में नष्ट हो जाता है, उसको हम क्या कहते हैं? क्षणभंगुर। क्षण भर में नष्ट होने वाला, इसको हम क्या कहते हैं? क्षणभंगुर। मकान का अर्थ नहीं है, तो मकान हम भवन को भी कहते हैं, भुवन को भी कहते हैं, दीवार को नहीं कहते। तो तीसरा विकल्प यहाँ पर क्या है? सही है। नियति का अर्थ है, नियति हम किसको कहते हैं? भाग्य को कहते हैं। मेरी नियति में यही लिखा है, मेरे भाग्य में यही लिखा है। काले काले और काले काले क्या हो सकते हैं? बादल होते हैं। घुमड़ घुमड़ करने लगे तो घुमड़ घुमड़ कर काले काले क्या आते हैं? बादल आते हैं। और बादल को हम क्या कहते हैं? घन भी कहते हैं। तो कौन सा विकल्प सही है? दूसरा। तो इस तरीके से ध्यान से आप पढ़ेंगे तो आसानी से इन सभी प्रश्नों के उत्तर आप दे सकते हैं। लेकिन इससे पहले आपको हिंदी व्याकरण की पुस्तक से तैयारी जरूर करनी चाहिए, सारी परिभाषाएं ध्यान से पढ़नी चाहिए। यहाँ पर आप अगला टॉपिक देख सकते हैं, उपसर्ग से संबंधित है। उपसर्ग क्या होते हैं? वे शब्दांश होते हैं जो किसी मूल शब्द के आगे लगकर एक नए शब्द का निर्माण करते हैं। प्रत्याशा शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो प्रत्याशा जो होता है वो कैसे बना है? प्रति और आशा। तो यहाँ पर जो आगे जो लगा है वो क्या है? उपसर्ग है, प्रति। तो ध्यान से पढ़ना है, तुक्का नहीं लगाना। इसमें हम देखो प्र प्र भी हम देख सकते हैं, लेकिन जो मूल शब्द है उसका मीनिंग निकलना चाहिए।
निर्मल शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। निर्मल जो है इसमें आप देख सकते हैं निर आधा र और मल, मल से रहित, मल से रहित को हम क्या कहते हैं? निर्मल। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही है? पहला। अत्याचार में उपसर्ग है, बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है और ये भी आप ध्यान से देखेंगे, अति और आचार। यहाँ पर यण संधि भी है, अगर आपने संधि पढ़ी है तो वहां से भी आप नियम देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है? अति और आचार, तो यानी कि अत्याचार। तो यहाँ पर अ भी आपको लग सकता है और अत्या भी आपको लग सकता है, लेकिन सबसे सही क्या है? अति। प्रहार में उपसर्ग है, तो प्रहार में प्र उपसर्ग है और हार क्या है? मूल शब्द। अंतर्राष्ट्रीय शब्द में उपसर्ग है, तो अंतर्राष्ट्रीय जो शब्द है उसमें आप देख सकते हैं अंतर र रेफ वाला है ऊपर और ये क्या है आपका? अंतर। अंतर्राष्ट्रीय शब्द में उपसर्ग है तो यहाँ पर अंतर और राष्ट्रीय यानी कि पहला विकल्प क्या है? सही है। पुनर्जन्म शब्द में उपसर्ग है तो पुनर्जन्म में आप देख सकते हैं पुनर्, तो यहाँ पर दूसरा विकल्प सही है। पुरातत्व शब्द में उपसर्ग है तो पुरातत्व में आप देख सकते हैं यहाँ पर पुरा और तत्व आसान है तो पहला विकल्प क्या है? सही है। निर्बल शब्द में उपसर्ग है तो निर्बल में आप निर, यहाँ पर पहला विकल्प सही है। कुपात्र में आसान है, कु हमारा क्या है? उपसर्ग है और पात्र हमारा मूल शब्द है। सब इंस्पेक्टर, तो सब यहाँ पर उपसर्ग है, क्यों? क्योंकि ये अंग्रेजी भाषा का सब इंस्पेक्टर आपने सुना होगा, चीफ मिनिस्टर, डिप्टी कलेक्टर, तो ये जो डिप्टी होता है, चीफ होता है, सब होता है, ये क्या होता है? अंग्रेजी के उपसर्ग। अधिकार शब्द में उपसर्ग है तो अधिकार में अधि और कार, तो दूसरा विकल्प सही है। खुशहाल में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उपसर्ग पूछा है तो खुश जो है वो अरबी फारसी का उपसर्ग है, तो यानी कि दूसरा विकल्प सही है। परिक्रमा शब्द में उपसर्ग है तो परिक्रमा में आप देख सकते हैं परि और क्रमा यानी कि दूसरा विकल्प सही है। सहपाठी शब्द में उपसर्ग है तो ये भी आसान है, सह साथ और पाठी पढ़ने वाला, साथ पढ़ने वाले को हम क्या कहते हैं? सहपाठी। अधोगमन शब्द में उपसर्ग है तो यहाँ पर अधो क्या है? उपसर्ग है, ख विकल्प सही है। वैसे इसमें अधा और गमन भी हो सकता है, विसर्ग संधि का नियम भी लग सकता है, लेकिन यहाँ पर जो विकल्प दिए गए हैं उसमें सबसे सही कौन सा है? दूसरा। उपसर्ग के बाद हम प्रत्यय पढ़ते हैं तो प्रत्यय शब्द के पीछे लगते हैं, जैसे उपसर्ग आगे लगते हैं वैसे ही प्रत्यय पीछे लगकर किसी नए शब्द का निर्माण करते हैं। अपनापन, अपनापन, बचपन, लड़कपन, तो यहाँ पर पन हमारा क्या है? यहाँ पर पन हमारा क्या है? प्रत्यय। सजावट, तो यहाँ पर पढ़ने के बाद थोड़ा सा आवाज़ के ऊपर अगर हम ध्यान देते हैं, सजावट, आवट, तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही है? पहला। चमकदार, क्या है यहाँ पर? दार।
तो थोड़ा सा अंदाज़ा लगाएंगे तो आप कर सकते हैं, बाकी आप पुस्तक से अभ्यास कर लीजिए। ज़्यादा समय हम इसमें नहीं देंगे क्योंकि बहुत बड़ी पीडीएफ है, तो सारे प्रश्नों को एक साथ हल करने के लिए हमें थोड़ा जल्दी चलना पड़ेगा। आपको अपनी पाठ्य पुस्तक में अभ्यास करना चाहिए और फिर इसमें से आप दोबारा से अभ्यास कर सकते हैं। धार्मिक शब्द में प्रत्यय है, तो ये हमारा जो शब्द है कैसे बना है, धर्म और इक। एक प्रत्यय लगने से क्या बन जाता है, धार्मिक। तो यहाँ पर छोटी की मात्रा आप देख सकते हैं, तो छोटी ई और बड़ा ई दोनों जानबूझ के दिया जाता है, तो हमारा यहाँ मात्रा से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, म के ऊपर छोटी की मात्रा है तो कौन सा प्रत्यय है, एक। बुढ़ापा शब्द में प्रत्यय है, तो बुढ़ापा, आवाज़ के ऊपर ध्यान देंगे, आपा, तो यहाँ पर क्या है, बूढ़ा और आपा, बुढ़ापा। लेखक शब्द में प्रत्यय है, तो यहाँ पर आवाज़ के ऊपर थोड़ा सा काम करेंगे तो आपका काम बन जाएगा। लेखक, अक, तो यहाँ पर क्या है, अक। पहला। ऐतिहासिक शब्द में प्रत्यय है, तो एक, इतिहास और एक, जैसे धार्मिक था वैसे ही ऐतिहासिक, तो ये बहुत महत्वपूर्ण शब्द है। इसमें इतिहास मूल शब्द क्या है, इतिहास है, और इतिहास में हम क्या जोड़ देंगे, एक प्रत्यय। तो यहाँ पर भी छोटी की मात्रा आप देख सकते हैं, तो कौन सा विकल्प सही है, दूसरा। प्रत्यय के भेद होते हैं, तो प्रत्यय के मुख्य रूप से कितने भेद होते हैं, प्रत्यय के भेद होते हैं, तो प्रत्यय के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं, एक हमारे कृत प्रत्यय होते हैं और एक हमारे तद्धित प्रत्यय होते हैं। तो इनको डिटेल में आपको पढ़ने की ज़रूरत है, बड़ी कक्षाओं में आप पढ़ेंगे, अभी सिर्फ इनके नाम याद रख सकते हैं। कृत प्रत्यय होते हैं, इसके भी आगे बहुत सारे भेद होते हैं, और तद्धित प्रत्यय होते हैं, तो मुख्य रूप से कितने होते हैं, दो। शब्दों के अंत में लगने वाले शब्दांश, तो शब्दों के अंत में क्या लगते हैं, प्रत्यय लगते हैं, और ये शब्दांश होते हैं। तो ये हमारा किसकी परिभाषा है, प्रत्यय की। पालनहार शब्द में, तो यहाँ पर आप देखो आवाज़ के ऊपर ध्यान दो, मैं बार बार कह रही हूँ, पालनहार, पालन और हार। आनंदित शब्द में, तो यहाँ पर भी आवाज़ के ऊपर ध्यान देना है, पीछे कौन सी आवाज़ आ रही, आनंदित, इत, तो छोटी की मात्रा है, मात्रा से आप यहाँ अंदाजा लगा सकते हैं, इत प्रत्यय है। स्मरणीय शब्द में प्रत्यय है, तो यहाँ पर नीय प्रत्यय है, पहला विकल्प सही है। चमकीला शब्द में, तो यहाँ पर भी आवाज़ के ऊपर ध्यान देना है, चमकीला, इला और बड़ी की मात्रा आप देख सकते हैं, तो पहला विकल्प सही है। सुचिता शब्द में प्रत्यय है, सुचिता में शुचि हमारा शब्द है और ता क्या है, प्रत्यय, दूसरा विकल्प सही है। भवन शब्द में प्रत्यय है, तो भवन अन भो जमा अन, तो यहाँ पर संधि का नियम लगा है, अगर थोड़ा सा आप संधि के विषय में जानते हैं तो वहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। भवन शब्द कैसे बना है, भो और इसमें अन प्रत्यय जोड़ने से, और ये हमारी अयादि संधि है। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, तो उसमें अयादि संधि होती है। भवन, पवन इस तरह से बनते हैं। अन, और वैसे भी आवाज़ से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, भवन अन, तो यहाँ पर क्या है, अन हमारा क्या है, प्रत्यय है। तो ये प्रत्यय वाला हमारा टॉपिक था। आगे आप यहाँ पर संज्ञा देख सकते हैं। संज्ञा के बारे में आप सभी जानते हैं। संज्ञा किसे कहते हैं, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान व भाव के नाम को हम क्या कहते हैं, संज्ञा। तो व्यक्ति के नाम भी आते हैं, वस्तु के भी, स्थान के भी।
संज्ञा किसे कहते हैं? व्यक्ति के नाम को भी संज्ञा कहते हैं, वस्तु के नाम को भी संज्ञा कहते हैं, स्थान और भाव के नाम को भी संज्ञा कहते हैं, तो उपर्युक्त सभी। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं। वैसे कई पुस्तकों में आपने पांच पढ़े हैं, लेकिन संज्ञा के भेद तीन होते हैं। आगे जातिवाचक संज्ञा के दो और भेद होते हैं। लखनऊ है, अब लखनऊ किसी विशेष स्थान का नाम है और विशेष स्थान के नाम को हम क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा नहीं है तो गंगा, गंगा किसी विशेष नदी का नाम है। डाकिया और अध्यापक कोई भी हो सकता है, पूरी जाति के बारे में बता रहे हैं, तो ये हमारा व्यक्तिवाचक संज्ञा है। बाकी हमारे दोनों क्या हैं? जातिवाचक। तो नहीं है पूछा है तो कौन सा विकल्प सही है? क। भाववाचक संज्ञा है तो भाववाचक संज्ञा आप यहाँ पर देख सकते हैं। बच्चा तो कोई भाव नहीं होता है, सागर भी भाव नहीं होता, ये तो नाम है। तो सुंदरता, सुंदरता का भाव होता है जिसको हम महसूस कर सकते हैं, तो ग विकल्प सही है। जातिवाचक संज्ञा शब्द है तो जातिवाचक आप देख सकते हैं जो पूरी जाति के बारे में बताता है। तो हिंसा तो एक भाव होता है, प्यार भी एक भाव होता है, शिक्षक क्या होता है? जातिवाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा शब्द है तो भाववाचक आप देख सकते हैं बुढ़ापा, बचपन, जवानी, हरियाली, ये सारे क्या हैं? भाववाचक में आते हैं। तो पहला विकल्प क्या है? सही। ऊंट तो वैसे भी किसी का नाम है, जयपुर भी किसी का नाम है। व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है तो व्यक्तिवाचक विशेष स्थान, भाव और व्यक्ति के नाम को हम कहते हैं। तो यहाँ पर लाल किला, लाल किला क्या है? विशेष स्थान का नाम है, तो ये क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा। नदी जातिवाचक है और बुराई का भाव होता है, तो यानी कि भाववाचक संज्ञा है। जातिवाचक संज्ञा शब्द नहीं है, नहीं है पूछा है तो चिड़िया किसी जाति का बोध कराता है, भालू भी जाति का बोध कराता है, पटियाला क्या है? विशेष जगह का नाम, तो पहला विकल्प क्या है? सही है। दूध शब्द है, अब दूध जो है, दूध क्या है? द्रव्यवाचक, लिक्विड आप कह सकते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा, दूसरा विकल्प सही है। अपना शब्द की भाववाचक, अपना से क्या बनता है? अपनापन बनता है, अपनत्व बनता है, तो ये पहला विकल्प क्या है? सही है। प्रसन्नता शब्द है तो प्रसन्नता जो शब्द होता है वो हम महसूस कर सकते हैं, इसका भाव होता है, तो ये भाववाचक संज्ञा में आता है। गुच्छा शब्द है तो गुच्छा पूरे समूह के बारे में जानकारी देता है, तो समूहवाचक संज्ञा है। पशु शब्द की भाववाचक संज्ञा होगी, पशुपन तो नहीं होता, पाशता भी नहीं होता है, पशुता हम कह सकते हैं, तो पशुत्व क्या होता है? सही शब्द। जयपुर शब्द है तो जयपुर किसी विशेष जगह का नाम है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल पंद्रह प्रश्न पूछे गए थे संज्ञा से संबंधित। तो संज्ञा किसे कहते हैं, संज्ञा के कितने भेद होते हैं और उनकी परिभाषाएं एक बार आप रिवाइज कर लेंगे तो आराम से यहाँ से कोई भी सवाल पूछा जाएगा उसको आप हल कर सकते हैं। आगे आप देख सकते हैं लिंग से संबंधित सवाल दिए गए हैं और हिंदी भाषा में मुख्य रूप से दो ही लिंग होते हैं, एक हमारा स्त्रीलिंग और एक पुल्लिंग। संस्कृत भाषा की बात करें तो तीन लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग। तो यहाँ पर लिंग के कितने भेद होते हैं ये ध्यान देना है। दो भेद होते हैं। जो बच्चे संस्कृत पढ़ते हैं तो संस्कृत में तीन भेद होते हैं। आचार्य का स्त्रीलिंग होगा तो आचार्य से क्या बन जाएगा? आचार्या, आ की मात्रा। स्त्री का पुल्लिंग है तो स्त्री का पुल्लिंग क्या है? पुरुष, स्त्री और पुरुष। इसमें नित्य पुल्लिंग शब्द है। नित्य पुल्लिंग होता है जिसका स्त्रीलिंग नहीं होता, जो हमेशा क्या होता है? पुल्लिंग में ही प्रयोग होता है। तो लोमड़ी, तोता और मक्खी, इनमें नित्य पुल्लिंग शब्द है। तो वैसे भी आप यहाँ पर देख सकते हैं लोमड़ी हमारा क्या है? स्त्रीलिंग है। मक्खी हमारा स्त्रीलिंग है, तो तोता क्या है हमारा? पुल्लिंग। इसमें नित्य स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छिपकली हमारा क्या होता है? स्त्रीलिंग होता है। खरगोश पुल्लिंग है, खटमल भी पुल्लिंग है, तो तीसरा विकल्प क्या है? सही है। इनमें नित्य उभयलिंगी शब्द है। उभयलिंगी होता है जिसको हम स्त्रीलिंग के साथ भी प्रयोग कर सकते हैं और पुल्लिंग के साथ भी प्रयोग कर सकते हैं। तो मक्खी, कछुआ और वकील, इनमें नित्य उभयलिंगी शब्द है। उभयलिंगी शब्द क्या होते हैं? जो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों में सामान्य रूप से प्रयोग किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो मक्खी है वो हमारा क्या है? नित्य स्त्रीलिंग में आता है। कछुआ हमारा नित्य पुल्लिंग में आता है और वकील जो है वो हम दोनों के स्थान पर प्रयोग कर सकते हैं। जो स्त्री वकील है उसके लिए भी हम वकील कहते हैं और जो हमारा पुरुष वकील है उसके लिए भी हम वकील कहते हैं। तो यहाँ पर तीसरा विकल्प सही है। कवि शब्द का स्त्रीलिंग, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, इसमें मात्रा की थोड़ी गड़बड़ हो जाती है, बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। कवि का स्त्रीलिंग क्या होता है? कवयित्री। तो कैसे लिखा है इसको आप ध्यान से देखिएगा। शिक्षक का स्त्रीलिंग है, ये आसान है, आपको अच्छे से पता है। तो शिक्षक का स्त्रीलिंग क्या बन जाएगा? शिक्षिका। बैल का स्त्रीलिंग है तो बैल का यहाँ पर आप देख सकते हैं बैल का गाय हो जाएगा, ये भी आसान है, आपने छोटी कक्षाओं में पढ़ा होगा। हथेली है तो हथेली को आप बोलकर देखिए या किसी वाक्य में प्रयोग करके देख सकते हैं। मेरी हथेली बहुत सुंदर है, मेरा हथेली बहुत सुंदर है। तो मेरी यानी मेरी हम किसके साथ लगाते हैं? स्त्रीलिंग के साथ, तो ये क्या है? स्त्रीलिंग। मगरमच्छ है तो मगरमच्छ आप देख सकते हैं पुल्लिंग है, मगरमच्छ आप देख सकते हैं, मगरमच्छ क्या है? पुल्लिंग है। भाषा है, अब भाषा कैसी होती है? मेरी भाषा हिंदी भाषा, तो मेरी, अब मेरी जहाँ पर लग गया तो वो क्या बन गया? स्त्रीलिंग बन गया। तो आप वाक्य बनाकर भी देख सकते हैं, मेरा या मेरी लगाकर भी आप देख सकते हैं। पर्वत है तो पर्वत के जो नाम होते हैं वो हमेशा पुल्लिंग में होते हैं, तो पर्वत हमेशा क्या होते हैं? पुल्लिंग में होते हैं। तो ये थोड़े से नियम है, थोड़ा सा अभ्यास करेंगे तो आप आराम से इनको पहचान सकते हैं। किसी भी पुस्तक से आप इनके अभ्यास कर सकते हैं। किसी भी पुस्तक में देखेंगे तो ये सारे शब्द आपको बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। देवत्व शब्द है, देवत्व शब्द है और देवत्व जो शब्द है वो पुल्लिंग है, दूसरा विकल्प सही है। पिताजी दफ्तर गए हैं और खालिस्तान बाजार, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिताजी दफ्तर गए हैं और जो माताजी है वो कहाँ पर गई हैं? बाजार गई हैं। तो ये इसका स्त्रीलिंग है, पिताजी और माताजी।
आज के लिए बस इतना ही। आशा करती हूँ सारे प्रश्न आपको समझ में आए होंगे। बार बार मैं आपसे कहती हूँ, हिंदी व्याकरण की कोई भी पुस्तक आप खरीदते हैं तो वहाँ पर अच्छे से आप सारी परिभाषाओं को पढ़ेंगे तो ये सारे प्रश्न आप अपने आप से हल कर सकते हैं। आपको किसी की आवश्यकता नहीं होगी, मेरी भी आवश्यकता नहीं होगी। और ये अभ्यास पुस्तिका आप hindiolympiad की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने भी इसे वहीं से डाउनलोड किया है। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं इसके दूसरे भाग के साथ। जो भी हमारे टॉपिक बच गए हैं उसको हम दूसरे भाग में हल करेंगे। तब तक अभ्यास करते रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर पढ़ते रहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।